मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. 29 जनवरी को भारत बंद का ऐलान किया गया है। ये भारत बंद का ऐलान जो है बहुजन क्रांति मोर्चा के तरफ से किया गया है, जिसमें हज़रत मौलाना सज्जाद नुमानी और वामन विश्राम के तरफ से जो ये 29 जनवरी को बंद का ऐलान किया गया है। और ये बंद का ऐलान जो है C double A N R C के ताल्लुक से जो है किया गया है। हमारे साथ यहाँ पर जो है तमाम उलमा इकराम मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं। जो ये बंद का ऐलान किया गया है, लगभग भारत बंद रहेगा 29 जनवरी को, तो जिस तरह से mumbra शहर के आप लोग उलमा इकराम हैं, तो क्या mumbra शहर भी कल बंद का आह्वान है?
देखिए, जो बंद का ऐलान किया गया है बहुत अहम लोगों के ज़रिए से किया गया है। वामन विश्राम साहब हैं, हमारे हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब हैं। इन लोगों के दिलों के अंदर अपने मुल्क के लिए एक फ़िक्र होती है, अपने मुल्क से बहुत ज़्यादा मोहब्बत होती है और वो ये चाहते हैं कि आवाम जो है इस मुल्क में रह कर के परेशान ना हो। आज आप जानते हैं ये काला काला कानून जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट लेके आई है, इससे पूरे हिंदुस्तान के लोग दुखी हैं, ख़ासकर मुसलमान, दलित, ओबीसी और सब ज़ात के लोग इससे परेशान हैं और पूरी दुनिया में इससे परेशान हैं लोग। यहाँ तक कि यूरोपीय यूनियन के अंदर भी इस काले कानून को लेकर के बड़ी चर्चा हो रही है और इसकी मुखालिफत हो रही है। अब उन लोगों ने आगे बढ़ कर के कहा है कि इस कानून को ख़त्म करना है और हिंदुस्तान को बंद करना है, एहतजाज करना है, गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर देना है। इसलिए हम लोग उनकी आवाज़ों पर लब्बैक कहें और हम, हमारे दोस्त लोग, हमारे शहर के रहने वाले लोग और तमाम मज़हब के लोग इसके ऊपर लब्बैक कहे हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस बंद को कामयाब बनाया जाएगा और ये बंद कामयाब रहेगा।
तो जिस तरह से ये राष्ट्रव्यापी जो है आंदोलन है, इसमें जो है कई मुद्दों को जोड़कर बंद किया गया, लेकिन जो अहम मुद्दा है ये C double A N R C है। ऐसे इसमें डीएनए टेस्ट करने की भी मांग की गई है कि डीएनए टेस्ट करके जो है एनआरसी लागू किया जाए।
ये देखिए, ये बहुत अच्छी मांग है। डीएनए टेस्ट शायद ये पहली बार वामन विश्राम साहब ने कहा है और ये बहुत अच्छी सोच उनकी है और एक अकल में आने वाली बात भी है। अगर इनकी नीयत सही है तो कोई टेस्ट नहीं होगा और अगर इनकी नीयत सही नहीं है तो डीएनए टेस्ट करा करके ही एनआरसी करो। और अगर इससे पता चलता है कि कौन हिंदुस्तानी है और कौन बाहरी है तो हम लोग सब मानेंगे और सारी दुनिया मानेगी, सारे हिंदुस्तान के लोग मानेंगे। और ये जो भी मुद्दा है, ये ये CAA का, एनआरसी का, एनपीआर का, ये तो एक अजीब मुद्दा है यार, इसको सब लोग मजाक बना के रखे हैं। कोई बोलता है कि सीए का मतलब ये है कि अपने बच्चे को उठा के फेंक दो, और एनआरसी का मतलब ये है कि दूसरे के बच्चे को, सीए का मतलब ये है कि दूसरे के बच्चे को गले लगा लो, और एनआरसी का मतलब ये है कि अपने बच्चे को उठा के फेंक दो। ये इसका जोक चल रहा है पूरे दुनिया के अंदर। इतना गलत कानून है और इतना परेशान करने वाला कानून है कि तारीख़ में याद रखा जाएगा और रहते दुनिया तक लोग इसको भूलेंगे नहीं। जो ये दो लोग कर रहे हैं, अमित शाह और मोदी, ये इनकी अकड़ है, इनकी फ़िरौनियत है। और फ़िरौन को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला कुछ न कुछ तो भेजता है। एक बहुत बड़ा बादशाह फ़िरौन था, उसने जुल्म किया था, अनानियत में एकदम आला मुकाम पे पहुंच गया था। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, वो चले गए। इस तरीके से कोई भी फ़िरौन पैदा होगा तो अल्लाह ताला उसका बंदोबस्त करेगा। बहरहाल हम इस कानून का विरोध करते हैं और इस धरने का पुरजोर इसकी तायीद करते हैं। और mumbra की आवाम, ख़ासकर mumbra कौसा की आवाम, पूरे बम्बई की आवाम, पूरे हिंदुस्तान की आवाम से हम मुखलिसाना अपील करते हैं कि इस बंद को मुकम्मल तौर पर कामयाब बनाया जाए, अपनी दुकानों को बंद किया जाए, अपने मदरसों को बंद किया जाए, अपने स्कूलों को बंद किया जाए, अपना हर कारोबार बंद किया जाए और बंद करके हुकूमत को दिखाया जाए कि ये जो काला कानून है इसके ख़िलाफ़ पूरे हिंदुस्तान के लोग हैं।
अच्छा, ऐसी भी जानकारी आ रही है कि कल बंद के दौरान जो है कुछ उलमा इकराम जो है कुछ मोर्चा प्रोटेस्ट जो है निकालने वाले हैं, तो क्या ये सही है?
देखिए, उलमाए किराम का तो ये काम है नहीं। बहरहाल अभी इतनी तकलीफ़ है, इतनी परेशानी है कि आदमी कहीं भी निकलेगा तो उलमाए किराम नहीं, सारे के सारे लोग उनका साथ देंगे। और गुस्सा है लोगों के अंदर, इतने दिनों से बहुत सी औरतें बेचारी भूखी प्यासी बैठी रहती हैं, अपने बच्चों को गोद में लेके बैठी रहती हैं। आप तो शाहीन बाग को जानते हैं, जो पूरे दुनिया के अंदर उसका नाम चलने लगा है, अमेरिका के अंदर, बरतानिया के अंदर, फ्रांस के अंदर, पूरे चीन, रूस, सब जगह उसकी मजम्मत हो रही है और सब लोग जान गए हैं कि शाहीन बाग के अंदर बहुत लोगों को तकलीफ़ दी जा रही है। इसी तरीके से हमारे mumbra के अंदर भी शाहीन बाग बना है, वहाँ पे भी लोग परेशान हैं और बेचारी औरतें वहाँ बैठी रहती हैं। तो ये सारी मुसीबतें जो हैं इसको ख़त्म करने के लिए उलमाए किराम तो अपना गला कटाते हैं, उलमाए किराम तो कौम के लिए, दीन के लिए, मुल्क के लिए, अवाम के लिए कुर्बानी देते हैं। हम लोग तो सबसे पहले कुर्बानी देने के लिए तैयार रहेंगे और बंद में या एहतजाज में शरीक ना हो ये तो कोई बात ही नहीं होती है।
आप लोगों की जो तंजीमें हैं तो ये शहर में सिर्फ बंद कराने के लिए जो दुकानें वगैरह खुली हैं, आप तमाम उलमा इकराम क्या कल से कल जो है बंद कराने के लिए आप जाएंगे दुकानें, या फिर सिर्फ ऐसे आह्वान कर रहे हैं कि सब बंद करें?
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग आज अपील कर रहे हैं और कल इंशाअल्लाह हम लोग शहर में निकलेंगे भी और इंशाअल्लाह जिन लोगों के जिन लोगों तक आपका आपका यह मैसेज नहीं पहुंचा होगा उनको हम सुबह मार्केट में उतरकर आपका यह मैसेज पहुंचाएंगे कि हमने कल पत्रकार परिषद भी की थी इसके मुतालिक, और हम लोग शहर में उतरकर इसके लिए बंद के लिए हम इंशाअल्लाह जहाँ वहाँ दौड़ भी लगाएंगे।
अच्छा, लोगों से दुकानें बंद करने की अपील करेंगे, जिस तरह से भारत बंद का ऐलान है तो mumbra शहर में भी जो है दुकानें लोग अपना बंद रखें और इस कानून का विरोध करें।
बिल्कुल, हम लोग इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से सिर्फ mumbra वालों से ही नहीं बल्कि हमारे महाराष्ट्र के तमाम लोगों से, उसके अलावा हमारे हिंदुस्तान के तमाम लोगों से इन उलमा की कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से एक आजिज़ाना दरख्वास्त कर रहे हैं कि जिस तरह आज हमारे देश के हालात बिगड़े हुए हैं और जो ज़िम्मेदार लोग हैं, आपने देखा होगा कल का news, जो हमारे देश के गृह मंत्री है वो इस तरह की भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं कि आप लोग इस तरह ईवीएम का बटन दबाना कि शाहीन बाग तक उसका करंट पहुंचे। तो हम कल बंद करके हम शाहीन बाग नहीं बल्कि उनके ही दिमाग को कल इंशाअल्लाह करंट पहुंचाना चाहते हैं।
तो आपने सुना कि जिस तरह से बहुजन मोर्चा क्रांति की तरफ से जो है भारत बंद का ऐलान किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ की जो है तमाम उलमा इकराम बैठे हैं और ये जो है mumbra ही नहीं बल्कि पूरे भारत को जो है बंद करने का मैसेज दे रहे हैं, क्योंकि जो C double A N R C N P R है, इस कानून के ख़िलाफ़ जो है अब देश भर की जनता आवाज़ उठा रही है और विरोध प्रदर्शन कर रही है। इसी को लेकर जो है mumbra शहर के जो तमाम लोगों को भी बंद करने की बात उलमा इकराम कर रहे हैं। अगर mumbra शहर की जो तमाम दुकानें हैं अगर वो बंद नहीं की जाती हैं तो ये लोग उनके पास जाएंगे और उनसे बंद करने की अपील करेंगे। कैमरामैन सलमान के साथ islamuddin khan, Prahar Times, mumbra।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।